हेलो एवरीवन तो गाइस इस पार्ट की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि मॉम को जब भी मौका मिलता है, वो ये को डिग्रेड करने से बाज नहीं आती। इस बात से ये खुद भी काफ़ी ज़्यादा चिढ़ती है कि पता नहीं मॉम को मुझसे क्या मसला है। दूसरी तरफ़ पैसन साहब डैड से मिलने आए होते हैं। बातों ही बातों में वो मॉम के अफेयर चलने का ज़िक्र भी उनसे कर देता है। लेकिन उन्हें ये शक भी नहीं होने देता कि एक्चुअली में वो उन्हीं की वाइफ की ही बात कर रहा है। मॉम तो डैड से भी कह देती हैं कि मेरा बस नहीं चल रहा, मैं फ़ाहा को इसी वक्त ही अपनी बहू बनाकर घर ले आऊँ। डैड उसे थोड़ा सब्र करने को कहते हैं एंड साथ में वो उसे ये आइडिया भी देते हैं कि पहले ग्रैंड माँ को तो मना लो, जब तक वो फ़ाहा को दिल से एक्सेप्ट नहीं करती। तब तक कुछ नहीं किया जा सकता। फूम ऑफ़िस आ गया होता है एंड आजकल वर्क की बजाय उसकी तवज्जो सिर्फ़ गर्ल्स पर ही थी। इसी बात से थाई उसे थोड़ी बहुत अकल से काम लेने के लिए भी कहता है, लेकिन नहीं, थाई की बातें तो उसके सर के ऊपर से ही गुजर जाती हैं। थाई तो फिर उसे अपने ऑफ़िस से ही गुस्से से बाहर निकाल देता है कि ये कभी भी नहीं सुधरने वाला। डैड जब अपनी वाइफ को बताते हैं कि पैरसन घर आया था, वो तो फिर परेशान हो जाती हैं कि कहीं उसने इन्हें कुछ बता तो नहीं दिया, बट फॉर्चुनेटली कुछ नहीं बताया होता। अब तो वो एंड टाइम पर मॉम को कॉल करके मिलने के लिए भी बुलवाता है, जो कि ज़ाहिर है अब वो अपने हस्बैंड से एक्सक्यूज़ बनाकर उससे मिलने जाने लगती हैं। उनकी असिस्टेंट रंग पर तो वैसे ही फूम का नशा चढ़ा होता है, उसे पटाने के लिए वो ड्रेसिंग भी ऐसी करके आती है कि एक दफ़ा तो फूम जैसे प्ले बॉय के होशो हवास ही उड़ जाते हैं। ठरकी कहीं का। I have a question for you guys, क्या ऐसे बॉय रियल लाइफ में भी होते हैं या जस्ट ड्रामों में ही दिखाए जाते हैं? कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। खैर घर पर मॉम ये को धमका रही होती हैं कि बस तुम चंद दिन ही हमारे घर में मेहमान हो, फिर तो मेरी राज दुलारी प्यारी बहू फ़ाहा आ जाएगी। इनकी बातों का तो उस पर कोई असर ही नहीं होता। इससे पहले कि वो ये को और कुछ कहती, ऊपर से डैड आकर उसी की ही साइड लेते हैं एंड उसे वहाँ से जाने को कह देते हैं। और बस क्या था, इस बात पर उनकी अपनी बीवी के हाथों शामत आ जाती है कि तुम्हें इस लड़की की हिमायत करने की क्या ज़रूरत थी। वो फिर उसे काम डाउन रहने के लिए कहते हैं। फ़िलहाल उनकी प्रॉब्लम जस्ट फ़ाहा को इस घर में लाने की थी एंड फिर वो अब इस बारे में ग्रैंडमा से बात करने का सोचती हैं। अब जो उनका फ़ैसला होना था वही एक्सेप्ट किया जाना था।
एक और वर्कर को रंग की सारी हरकतों का पता था। वो उसे समझाती है कि तुम फूम सर का पीछा छोड़कर अपने वर्क पर तवज्जो दो। वैसे भी अब उनकी अपनी एक वाइफ है और हमारा काम सिर्फ वर्क करना है, ना कि ऑफिस में आकर बॉयज़ को पटाना। इस बात से रुंग का तो फिर पारा ही हाई हो जाता है। फूम बाकायदा फ़हा को कॉल करके आज अपने साथ लंच करने की ऑफ़र करता है, जो कि ऑब्वियसली वो खुशी खुशी एक्सेप्ट कर लेती है। उसे तो बस फूम के साथ टाइम स्पेंड करने का मौका चाहिए था और वो जब इस बारे में मॉम डैड को बताती है तो वो फ़ौरन से उसे फूम से मिलने की इजाज़त दे देते हैं। सिया की एक मेड जो इनके घर में काम करती थी, इनकी सारी बातें सुन लेती है और फिर इस बारे में वो सिया को बताने का डिसाइड करती है। मॉम पेरिस उनसे मिलने आ गई होती हैं। अब यहाँ पर पेरिस इनको बिलीव हो जाता है कि चलो इन पर ट्रस्ट किया जा सकता है। मीन अब ये अपना सीक्रेट एक्सपोज होने से बचाने के लिए मेरा हर ऑर्डर मान सकती हैं। दूसरी तरफ मॉम साहिबा ग्रैंडमा से बात करने आई होती हैं कि आप बस थोड़े दिन फ़हा को टेस्ट करें, फिर आपको पता चल जाएगा कि वो एक अच्छी लड़की है या नहीं। ग्रैंडमा भी कहती हैं ठीक है, मेरी भी फिर एक शर्त है कि तुम भी ये को टेस्ट करो कि वो फ़हा से भी ज़्यादा अच्छी लड़की है या नहीं। लास्ट पे हम डिसाइड करेंगे कि आखिर फूम की लाइफ में किस लड़की को आना है। फ़हा तो फूम के पास जाने के लिए रेडी हो गई होती है। रास्ते में उसका सिया से इनकाउंटर होते होते बचता है। फूम तो एक मॉल में आ गया होता है और यहाँ पर उसकी नज़र पड़ती है कि डैड तो एक यंग लड़की के साथ घूम रहे हैं। वो इस बात से काफ़ी ज़्यादा शौक होता है। सिया घर आ गया होता है। अब मॉम डैड उसे झूठ बोल देते हैं कि फ़ाहा तो अपनी ग्रैंडमा से मिलने गई है। इस बात से वो फिर सैड हो जाता है। तो इस बात के लिए फ़ाहा के पेरेंट्स को उससे अपोलोजाइज़ भी करना पड़ता है कि वो तुम्हें बिना बताए ही चली गई। डैड भी अब फूम को देख चुके होते हैं। अब वो तो इस बारे में मॉम को ना ही बताने का कहते हैं। अब मजबूरी में फूम उनकी बात मान तो लेता है, लेकिन साथ में उसे मॉम के लिए काफ़ी बैड भी फील हो रहा होता है। अब इससे पहले कि वो मज़ीद बात करते, ऊपर से फ़हा वहाँ पर आ जाती हैं तो डैड जल्दी से फिर वहाँ से जाने की करते हैं। मॉम ने फ़हा को घर लाने का कहा था, इसीलिए वो फिर अब उसे अपने घर लेकर आ गया होता है। फ़हा तो बाकायदा ग्रैंडमा से भी मिलने जाती है। उन्हें तो ये लड़की बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी थी, लेकिन बस अपनी खड़ूस बहू की खातिर उन्हें इसका टेस्ट करना ही था।
मेड्स जब ये को बताती हैं कि फूम फहा को घर लेकर आया है तो इस बात से उसे काफ़ी बुरा लगता है कि ये ठरकी बाज नहीं आने वाला। एंड वो तो फिर आकर अपना सारा गुस्सा फूम पे निकालने लगती हैं कि तुम्हें शर्म नहीं आती, डुएन के होते हुए किसी और लड़की से चक्कर चलाते हो। अब बड़ी मुश्किल से वो उसे कंट्रोल करता है। फूम अपने डैड को लेकर परेशान था तो ये बात ये भी नोट कर लेती है एंड उससे यूँ सैड होने का रीज़न पूछती है। वो उसे एक शर्त पे ये बात बताने को राज़ी होता है कि इसके बारे में किसी को ना बताना। एंड वो जब उसे बताता है कि डैड की एक लवर भी है, ये सुनकर शौक के मारे ये चीख मारने ही लगती है कि फूम उसके मुंह पे हाथ रख लेता है कि अरे चीख मारना तो बंद करो, अब सबको तुमने इस बारे में ज़रूर बताना है। फूम जानता था कि मॉम बस हर वक्त डैड पे गुस्सा ही करती रहती हैं, इसलिए शायद वो ऐसा कदम उठाने पर मजबूर हुए हैं। अब ये लोग बेहतर तो यही समझ रहे होते हैं कि किसी को भी इस बात का ना बताया जाए। फूम ये को अपने साथ लेकर जाने ही लगता है कि मॉम उसका हाथ छुड़ाकर उसे फहा के पास लाकर बिठा देती हैं। इस बात से वो तो फिर गुस्सा होकर साइड पे चली जाती है एंड वो अपने ही गार्डन में से फ्लावर्स तोड़कर डाइनिंग टेबल को सजाने लगती है। ये सीन जब फूम देखता है तो वो काफ़ी खुश होता है एंड ग्रैंडमा जब उसे यूं प्यार भरी नज़रों से ये को देखते हुए देखती हैं तो वो फिर काफ़ी रिलीफ फील करती हैं। ये जब हर वक्त डुएन की साइड लेती है तो इस बात से फूम बड़ा सरप्राइज़ होता है कि तुम उसे जानती तो हो नहीं, फिर क्यों उसी की ही हर वक्त साइड लेती रहती हो। अब ये फिर हमेशा की तरह आगे से कोई और बात करके इस टॉपिक को ही चेंज कर देती है। आज का खाना ये नहीं बनाया था, मॉम को इस बारे में नहीं पता था। वो खाने की तारीफ़ कर बैठती हैं एंड जब इस बात का उन्हें ग्रैंडमा के थ्रू पता चलता है तो तब उनकी शक्ल देखने वाली होती है कि ये मैं क्या कह बैठी। ग्रैंडमा तो अब फ़हा से कह देती हैं कि नेक्स्ट टाइम मैं फ़हा के हाथ का बना खाना खाऊंगी, देखते हैं वो ये से अच्छा खाना बना सकती है या नहीं। ग्रैंडमा की ये बात सुनकर फ़हा तो परेशान हो जाती है क्योंकि जाहिर है उसे तो खाना बनाना बिल्कुल भी नहीं आता था। खैर इसी के साथ ही ये पार्ट ख़त्म हो जाता है। Thanks for watching and guys, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक भी कर दिया करें। Thank you.